आप इस तरह से अपने घर में ऐसे पंचागनी बना सकते हैं और इससे लाब उठा सकते हैं ये छे त्रिकोण छे चक्रों को दर्शाते हैं आप इसे दिन में बस छे से आठ घंटे तक जलाईए और आकाशिक तत्व प्रबल हो जाएगा अगर बीमार लोग हैं, बड़ती उम्र के बच्चे हैं, बुढ़े लोग हैं तो ये उनके लिए चमतकार करेगा हर इनसान चाहता है कि उसके पास अपना खाना हो और अपना पानी हो जहिर है अगर आप बगल में बैठे किसी विक्ति से नफरत करते हैं, तो आप अपनी हवा भी चाहेंगे जब आप देखते हैं कि आपके आसपास हर कोई अपने विकास और परम संभावना के प्रती उतना गंभीर नहीं है जितने आप हैं, तो आपको अपनी खुद की आग भी चाहिए होती है आप सारवजने कगनी के पास नहीं बैठना चाहते एक साधू कभी भी ग्रस्तों के साथ आग के आसपास नहीं बैठेगा, वो उनके साथ बैठना नहीं चाहता वो उस तरपर उन लोगों के साथ समवाद नहीं करना चाहता, जो शारिरिक क्रियाओं में लिप्त है इसलिए उनको अपनी ही आग चाही होती है वो सिर्फ उन शक्तियों से समवाद करना चाहते हैं जो उनसे परे हैं समवाद करना मतलब बोलना नहीं है वो बाकी लोगों से बात कर सकते हैं लेकिन वो नहीं चाहते कि उनके उर्जा हर किसी के साथ घुल मिल जाए वो नहीं चाहते कि उनके भीतर का सोक्षम पहलू, उनकी उपस्थिती और आस्तित्व का सोक्षम पहलू, विभिन लोगों के साथ मिल जाए क्योंकि जब आप आग के आस पास बैठते हैं, तो किसी ना किसी तरह आप एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं। आप ऐसा नहीं होने दिना चाहते अगर आप एक विशेश दिशा में काम कर रहे हैं तो एक साधू जिसने अपने जीवन पर एक खास महारत हासिल कर ली है किसी और के साथ बैठना नहीं चाहता उसको अपनी खुद की आग चाहिए होती है और वो उसके साथ बैठना चाहता है क्योंकि वो सिर्फ ईश्वर के साथ समवाद करना चाहता है किसी और के साथ नहीं इसलिए अपनी अलग धुनी होती है और ये धुनिया कई तरीकों से जलाई जाती थी मूल धुनी उश्रणी में आती है जिसे कहते हैं पंचाग्णी पंचाग्णी साधनाएं होती है पंचाग्णी मंत्र हैं पंचाग्णी क्रियाएं हैं हम आपको आपके घर में एक छोटी सी पंचाग्णी के साथ प्रयोग करा सकते हैं देख सकते हैं, आप अपने घर को कैसे रूप अंत्रित कर सकते हैं। मान लिजी कि आप ध्यान करने के लिए एक स्पेस बनाना चाहते हैं। आपके घर पर या मान लिजी कि आपके घर में बुरे लोग हैं या बच्चे हैं या कोई है जो बीमार है। तो या बस सामान्य सहायक वातावरण के लिए भी आप ऐसा कर सकते हैं आप ऐसा करने के लिए पांचों मूल भूत तत्वों का उप्योग कर सकते हैं मैं कोई बहुत बड़ा आर्टिस्ट नहीं हूँ पर मैं कोशिश करता हूँ बहुत बड़ा मैं कोशिश कर दोस्य कर सकते हैं कर दोट कर दो जो बार नहुरा जायग बटार चार जोट पर फिवाओना कर दो घुलाड़ पारी कर दोस्ट कर दो आजदा है so you just draw 4 triangles तो आप बस 4 तरिकोंड बनाईएगा दो ऊपर की ओर देखने वाले तरिकोंड दो नीचे की ओर देखने वाले तरिकोंड मानलिजे आपने इसे दस बाई 10 फूट की जगा दी है या 6 बाई 6 फूट की जैसी भी जगाँ आप बनाना चाहते हैं और बीच के दो त्रिकोन एक दूसरे को काट रहे हैं ताकि ये अनाहत का एक ताराज ऐसा बन जाए आप इसे आटे से बना सकते हैं, चावल के आटे से या आप इसे अनाजों से बना सकते हैं यूँ कहिए कि दालों से या सिर्फ चावल से आप बस एक धांचा बना सकते हैं या इसे भर सकते हैं मैं तो पूर्ण बात ये है कुछ ऐसा जो पृत्वी से जुड़ा हो आप ऐसा करने के लिए महीन लाल मिट्टी का भी उप्योग कर सकते हैं तो यहां को मिलाकर 6 त्रिकोण हैं यह 6 त्रिकोण 6 चक्रों को दर्शाते हैं क्योंकि सातवा वाला ऐसा नहीं है जिसे आप ऐसे प्रभावित कर सकते हैं यह 6 चक्र हैं और 5 तत्व हैं और 5 अलग-लग अग्निय हैं तो आप एक प्लेट लीजेगा बेतर होगा कि तामबे की प्लेट हो या किसी भी धातू की प्लेट हो सकती है इसे पानी से भर लीजेओ और उसमें आप एक दिया रखिए घी का एक दिया या वनस्पती तेल का दिया अच्छा होगा कि तिल का तेल हो तिल गर्मी पैदा करता है सर्दियों में पूरे दक्षन भारत में लोग बहुत सारे तिल खाया करते हैं ताकि शरीर के अंदर गर्मी पैदा हो ये भारी मांत्रा में गर्मी पैदा करता है तो तिल का तेल या घी या कोई अन्य वनस्पती तेल के पांच दिये और इसके आसपास पानी आप बस इसे दिन में 6-8 घंटे तक जलाईए ये जगा एक निश्चित स्तर की आभा एक खटा कर लेगी और आकाशिक तत्व प्रबल हो जाएगा अगर बीमार लोग हैं, बढ़ती उम्र के बच्चे हैं, बुढ़े लोग हैं तो ये उनके लिए चमतकारिक रूप से काम करेगा या अगर आप ध्यान करना चाहते हैं, आप ध्यान करने के लिए एक जगा बनाना चाहते हैं ये खुपसूर्ती से काम करेगा आप ऐसे बस आप बस ऐसे अपने लिए इस तरह की जगा बना सकते हैं हर रोज अगर आप इने सिर्फ 6-8 गंटे तक जला लें और फिर आप इसे हटा सकते हैं और वहाँ बैठ सकते हैं या आप इसे एक पर्मनिन चीज भी बना सकते हैं आप इने किसी प्रकार की शीट पर रख सकते हैं ताकि आप इने हटा सके हैं और आप जब बैठना चाहें त मैनेज करने का एक तरीका है अगर कोई उससे जुड़े मंतरों को और क्रियाओं को सीखना चाता है तो ये संभव है लेकिन इसमें एक अलग स्तर की सहभागिता और ध्यान की जरूरत होगे लेकिन ये कुछ ऐसा है जो हर कोई कर सकता है तो आप अपने घर में इस तरह से पंचागनी बना सकते हैं और उससे लाब उठा सकते हैं सद्गुरु इतने अनुष्ठान वाले क्यों हो रहे हैं उन्होंने उमें बताया था कि किसी भी अनुष्ठान की जरूरत नहीं है सब कुछ भीतर से किया जा सकता है सौ प्रतिशत अगर आप अगर आप जानते हैं कि भीतर की और कैसे मुड़ना है और अपने भीतर की इस सरवागनी को बनाए रखते हैं जो ब्रम्हांड में हर चीज को छूती है तो उन्हें से किसी भी चीज की आवश्चक्ता नहीं है जहां बैठे वही सबसे उप्युक्त स्थान है आपकी उपस्थिती ही इन सारी व्यवस्थाओं की तुल्ना में लाखों गुना बहतर काम करेगी लेकिन अगर आपके पास वो नहीं है तो बाहर से साहता लेने में कुछ गलत नहीं है अगर आप ऐसी स्थिती में हैं कि आपके होने का तरीका आपके आसपास की किसी चीज से प्रभावित नहीं होता तो आपको किसी अनुष्ठान की जरूत नहीं है आपको कुछ नहीं चाहिए होगा जो भीतर है वो सब समाल लेगा प्रभावित नहीं होगा